ये कंपैरिजन फर्स्ट जनवरी दो हज़ार बीस से आज तक की है। ये पीरियड पसंद करने का कारण ऐसा है कि हम डाउनफॉल और अपमूव दोनों एक साथ देख सकें। फर्स्ट जनवरी दो हज़ार बीस से मार्च दो हज़ार बीस तक निफ्टी अड़तीस परसेंट डाउन था और ये स्टॉक सिर्फ बीस पच्चीस परसेंट नीचे गया, तो हमें इस स्टॉक को फुल मार्क्स देने चाहिए। जनवरी दो हज़ार बीस से करंट डेट तक पंद्रह परसेंट बढ़ी है इस स्टॉक की प्राइस। इस स्टॉक का परफॉर्मेंस निफ्टी से कमज़ोर रहा। लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक ने कैसा परफॉर्मेंस किया है वो देखते हैं। वन वन टू थाउजेंड फोर्टीन को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था। छः साल बाद शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था। लॉकडाउन में जब लोएस्ट पॉइंट पे मार्केट थी तब तेईस मार्च दो हज़ार बीस को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था और करंट प्राइस है और इंडेक्स है। अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज़्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टॉक में चार बातें होनी चाहिए। एक, लंबी अवधि में शेयर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए। दो, जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टॉक ज़्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले। तीन, जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टॉक तेज़ी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले। चार, हमारा शेयर अपने सेक्टर का टॉप शेयर होना चाहिए। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेयर निफ्टी से बेटर है या नहीं, यानी कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे। अगर आपको सेक्टर का टॉप शेयर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। One one two thousand fourteen को एक लाख रुपए इस शेयर में इन्वेस्ट किए। छः साल बाद एक जनवरी दो हज़ार बीस को इस शेयर में इन्वेस्ट किए हुए एक लाख रुपए हो गए। मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हो गई और करंट शेयर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है one one two thousand fourteen के दिन एक लाख रुपए निफ्टी फिफ्टी शेयर्स में इन्वेस्ट किए। छः साल बाद one one two thousand twenty के दिन निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्ट किए हुए एक लाख रुपए हो गए। मार्च दो हज़ार बीस में इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हो गई और करंट निफ्टी फिफ्टी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है। शेयर में अप्रिसिएशन ज़्यादा हुआ है, इसलिए फर्स्ट पॉइंट शेयर ने जीत लिया है। सेकंड पॉइंट शेयर ने जीता। थर्ड पॉइंट निफ्टी ने जीता। ओवरऑल निफ्टी जीता। यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं।
एक मिनट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेयर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले सात सालों में चले हैं, वैसे ही अगर अगले सात सालों तक चले तो उनकी वैल्यू कहाँ पहुँचेगी। यही एक लाख रुपए की अगर हमने एट परसेंट इंटरेस्ट से फिक्स डिपॉजिट की होती तो आज उसकी वैल्यू हो गई होती। एफ डी के एट परसेंट के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसेंटेज का रिटर्न दिया? ये शेयर ने कितने परसेंटेज का रिटर्न दिया? ये कंपैरिजन है फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार बीस से आज तक की। यहाँ पर शेयर मजबूत रहा। ये कंपैरिजन है फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बीस से आज तक की। यहाँ पर शेयर मजबूत रहा। Thank you.